तो दोस्तों, ऐसा लगता है कि गोदी मीडिया को अब तक ये हजम नहीं हो रहा है कि आखिरकार बीजेपी Karnataka इलेक्शन में हार कैसे गई। और शायद यही वजह है कि वो रह रह कर Congress की जीत पर सवाल उठा रही है। अब गोदी मीडिया ये कह रही है कि Karnataka की जनता ने Congress को वोट देकर CM नहीं बल्कि हाईकमांड चुना है। चलिए एक पल के लिए ये मान लिया जाए कि Karnataka के वोटर्स ने CM नहीं बल्कि हाईकमांड चुना है, तो फिर सवाल तो ऐसे बीजेपी पर भी उठते हैं, क्योंकि ऐसे कई स्टेट्स हैं जहां बीजेपी ने भी इलेक्शन जीतने के बाद ही CM कौन बनेगा इस पर फैसला किया। यानी जिन स्टेट्स में बीजेपी बीते दिनों या फिर बीते सालों में जीती, उन स्टेट्स के वोटर्स ने भी एक तरह से हाईकमांड को ही चुना था। खैर, इस पर नहीं जाते हैं जनता ने किसे चुना, बल्कि इस पर जाते हैं कि किस पार्टी में कितनी लॉयल्टी है। Congress में फिलहाल Karnataka के जो दो दावेदार हैं वो हैं शिव कुमार और Siddarammiah, और दोनों ही अपने लेवल पर जो दिल में आ रहा है वो कह रहे हैं। लेकिन क्या कभी आपने ये गौर किया है कि बीजेपी में ऐसा नहीं होता? बीजेपी में तो हाईकमांड ही नहीं होता, यहाँ तो सब कुछ मोदी हैं या फिर अमित शाह हैं। क्या कभी आपने देखा है कि किसी राज्य में बीजेपी जीती हो और वहाँ बीजेपी का कोई नेता ये कह दे कि उसके साथ इतने विधायक हैं, लिहाजा उसे ही CM बनाया जाए? मुझे यकीन है आपने कहीं भी नहीं देखा होगा। तो फिर बताइए, क्या आप ऐसी पार्टी को चुनेंगे जहां आपके पास दो ऑप्शन हैं, या फिर आप ऐसी पार्टी को चुनेंगे जहां आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है? मिसाल के तौर पर साल 2017 में जब बीजेपी ने यूपी के इलेक्शन जीते, तब किसी को पता नहीं था कि यूपी में योगी CM बनने वाले हैं। यानी यूपी के वोटर्स ये बिल्कुल भी नहीं जानते थे कि वो वोट किसे दे रहे हैं और उनका CM कौन होगा। लेकिन तब किसी भी मीडिया ने ये सवाल नहीं उठाया कि यूपी के लोगों ने CM नहीं बल्कि हाईकमांड को चुना है। हाँ, जब बीजेपी ने यूपी के लोगों को ये कह दिया कि आज से तुम्हारा CM योगी होगे, तब मीडिया ने ये ज़रूर कहा कि देखिए बीजेपी ने क्या शानदार फैसला लिया है, एक ऐसा शख्स जो CM बनाया है जो आगे चलकर उसके लिए हिंदुत्व का चेहरा बन सकता है। खैर दोस्तों, एक बात तो है कि जब छोटे-छोटे इलेक्शन में वोट डालते हैं तो आपको ये पता होता है कि आप किसे वोट दे रहे हैं और कौन आपका काम कराएगा। लेकिन स्टेट का CM चुनने के वक्त आपको ये पता नहीं होता, ख़ासतौर पर जब किसी स्टेट का इलेक्शन बीजेपी या फिर Congress जीतती है। लिहाजा वोटर्स को ये भी मांग करनी चाहिए कि जब किसी स्टेट को वोटर्स वोट डाले तो उन्हें ये पता हो कि वो स्टेट में किसे मुख्यमंत्री बनते हुए देखेंगे।